Hi friends, your welcome to RK ROJGAR STUDY. तो इस वीडियो में हम महात्मा गांधी जी के जी से जुड़े सभी प्रश्न को एक साथ कवर करेंगे जो सभी वन डेट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। ये महात्मा गांधी जी का फोटो है और यह देखिए, डर शरीर का रोग नहीं, यह आत्मा को मारता है, यह महात्मा गांधी जी का कहना था। तो चेक प्ले लिस्ट, अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करें। आइए हम क्लास स्टार्ट करते हैं टाइम वेस्ट न करते हुए। देखिए, इसको हम पहले वन लाइनर के रूप में लिख दिए हैं, इसके बाद इस पे आधारित एमसीक्यू हम इसके बाद कवर किए हैं दो तीन पेज के बाद। तो आप वीडियो से कंटिन्यू जुड़े रहिएगा, ऐसा ना सोचिए कि ये सभी वन लाइनर ही है। देखिए, मोहनदास करमचंद गांधी जिनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था, जिन्हें महात्मा गांधी के नाम से जाना जाता है। यह पोरबंदर कहाँ है? तो यह गुजरात राज्य में स्थित है। महात्मा गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में विश्व भर में मनाया जाता है। महात्मा गांधी जी को भारत का राष्ट्रपिता भी कहा जाता है। यह किसने कहा था? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्हें कहा था। नेक्स्ट पेज, गांधी जी ने गांधी जी के पिता का नाम करमचंद गांधी था। गांधी जी के पिता का नाम करमचंद्र गांधी था, जो कि राजकोट के दीवान थे। यानी करमचंद्र गांधी, गांधी जी के पिता जो राजकोट के दीवान थे यानी वकील थे। और इनकी माता, गांधी जी की माता का नाम पुतलीबाई था। गांधी जी की माता का नाम पुतलीबाई था। और गांधी जी की अगर पूछेगा पत्नी का नाम क्या था, तो गांधी जी की पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी था। गांधी जी की पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी था और माता का नाम पुतलीबाई, पिता का नाम करमचंद गांधी। नेक्स्ट, 5 मार्च 1931 को लंदन द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के पूर्व महात्मा गांधी और तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन के बीच एक राजनैतिक समझौता हुआ, जिसे गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन पूछता है गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो 5 मार्च 1931 ईस्वी को। यह कहाँ हुआ था? तो लंदन के द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। नेक्स्ट, 30 जनवरी 1948 को गांधी जी, 30 जनवरी 1948 को गांधी जी को नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर हत्या कर दी। इसलिए हर वर्ष भारत में 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। 30 जनवरी 1948 ईस्वी को नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी जी की हत्या, गोली मारकर हत्या कर दी थी, इसलिए हर वर्ष भारत में 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब हम आ जाएंगे गांधी जी से जुड़े गांधी जी द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलन। महात्मा गांधी जी द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलन, पहला आंदोलन है चंपारण सत्याग्रह आंदोलन, इनका प्रथम आंदोलन है ये। ये 1917 ईस्वी में इन्होंने चलाया था। खेड़ा आंदोलन तो ये 1918 ईस्वी में पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग महात्मा गांधी ने खेड़ा सत्याग्रह आंदोलन 1918 ईस्वी में किया था। असहयोग आंदोलन कब हुआ था? तो असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी। सविनय अवज्ञा आंदोलन यह 1930 ईस्वी। ये पेज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यह क्वेश्चन यहाँ से बार बार पूछे जाते हैं।
नमक सत्याग्रह आंदोलन तो ये 1930 ईस्वी, नमक सत्याग्रह आंदोलन 1930 ईस्वी। भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी का अंतिम आंदोलन था जो 1942 ईस्वी में इन्होंने स्टार्ट किया था, 9 अगस्त 1942 को, जिसमें महात्मा गांधी ने डू या डाई का नारा दिया था, यानी करो या मरो का नारा दिया था। अब हम आ जाएंगे एमसीक्यू पे। यहाँ से हमारा एमसीक्यू स्टार्ट होता है, जो महात्मा गांधी से रिलेटेड इन ये सभी प्रश्न हैं जो प्रीवियस ईयर के हैं, जो बार बार पूछे जाते हैं। तो आइए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। पूरी दुनिया को अहिंसा, पूरी दुनिया को अहिंसा का पाठ पढ़ाने वाले आज़ादी के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का जीवन परिचय। इनका जन्म 2 अक्टूबर उन्नीस अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था और मृत्यु 30 जनवरी 1948 ईस्वी को हुई। तो महात्मा गांधी जी जो पूरी दुनिया को अहिंसा का पाठ पढ़ा गए, अहिंसा परमो धर्म इनका मेन नारा था। तो इनसे रिलेटेड हम सभी एमसीक्यू इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आइए हम क्लास टाइम वेस्ट न करते क्लास स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर पहला, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहाँ प्रयुक्त की थी? क्वेश्चन पूछता है महात्मा गांधी ने सत्याग्रह आंदोलन सबसे पहले कहाँ किया था? तो वो चंपारण में। यह कहाँ पड़ता है? तो चंपारण बिहार में पड़ता है। कब किए थे? तो 1917 ईस्वी में। नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाएंगे। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? तो देखिए यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन बाय वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बहुत पूछता है और SSC का फेवरेट क्वेश्चन है। तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस भारत कब लौटे थे? तो वो 1915 ईस्वी में लौटे थे। दक्षिण अफ्रीका से भारत 1915 ईस्वी में लौटे थे महात्मा गांधी। यह क्लास आप RK ROJGAR STUDY YouTube channel पे देख रहे हैं, जो अभी हाल ही में क्रिएट किया गया है। तो हमारे यूट्यूब चैनल से अगर आप जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करें, चेक प्ले लिस्ट। नेक्स्ट प्रश्न, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का क्या नाम था? वो कौन सी पत्रिका थी जिसे महात्मा गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित किया था? तो उसका नाम था इंडियन ओपिनियन। इंडियन ओपिनियन पुस्तक का नाम था। नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड, वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? तो जैसा कि आप जानते हैं कि जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ था। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ था। तो यह कहाँ हुआ था? तो यह अमृतसर में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? तो जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? तो वो दिया था आर एच डायर ने। आर एच डायर ने जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया। अगर आपको वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए वीडियो से रिलेटेड। नेक्स्ट प्रश्न, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया था? तो वो किया था 1942 ईस्वी में। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया था? तो वो 1942 ईस्वी में, 9 अगस्त 1942 ईस्वी को कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया था। इसी में महात्मा गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। नेक्स्ट प्रश्न, असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी, असहयोग आंदोलन कब चला था? तो असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी में।
असहयोग आंदोलन को क्यों निलंबित किया गया था? क्यों निलंबित यानी क्यों रोक दिया गया था? तो असहयोग आंदोलन क्यों निलंबित हुआ था? तो असहयोग आंदोलन चौरी चौरा में हुई हिंसक घटना के कारण निलंबित हुआ था। असहयोग आंदोलन चौरी चौरा में हुई घटना के कारण निलंबित हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न, नमक सत्याग्रह, नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था? तो नमक सत्याग्रह आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो नमक सत्याग्रह आंदोलन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ था? तो नमक सत्याग्रह 1930 ईस्वी में। नमक सत्याग्रह 1930 ईस्वी में, इसे इसी समय सविनय अवज्ञा आंदोलन या नमक सत्याग्रह आंदोलन इसे कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाएंगे। यह क्लास आप RK ROJGAR STUDY YouTube channel पे देख रहे हैं, जो अभी हाल ही में क्रिएट किया गया। तो हमारे यूट्यूब चैनल पर यूपी पुलिस एवं SSC जीडी सहित अन्य सभी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम को टारगेट करके math, reasoning, Hindi, GK, GS की ट्रिकी सोल्यूशन के साथ अल्टरनेट डे पे क्लास दी जा रही है। तो अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करिए। नेक्स्ट प्रश्न, गांधी गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 किससे संबंधित है? यानी गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 किससे संबंधित है? तो यह है सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित। सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ था। नेक्स्ट पेज, 20 सितंबर, 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल, ये देखिए महात्मा गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था और उन्हें यरवदा जेल में, यरवदा जेल में बंद किया गया था। तो 20 सितंबर 1932 ईस्वी को यरवदा जेल महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किसके विरुद्ध किया था? तो वो जेल में आमरण अनशन किसके विरुद्ध किए थे? तो वो किए थे रैमजे, रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरुद्ध। रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरुद्ध। क्वेश्चन पूछता है कि महात्मा गांधी ने जेल में कौन सा आंदोलन किया था? तो वो, वो किसके विरुद्ध किए थे? तो रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरुद्ध। नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाएंगे। निम्नलिखित आंदोलनों में से किसमें महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल का प्रयोग, भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया था? तो भूख हड़ताल का प्रयोग महात्मा गांधी ने किस आंदोलन में किया था? तो अभी हम पहले बताए हैं कि 1918 का अहमदाबाद मिल आंदोलन, जिसे 1918 का जिसे खेड़ा आंदोलन के नाम से भी जानते हैं। महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग 1918 ईस्वी के अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल में किया था, जिसे खेड़ा आंदोलन के नाम से भी जानते हैं। अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करिए। नेक्स्ट प्रश्न, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था सुभाष चंद्र बोस ने। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। हम वीडियो के स्टार्टिंग में शायद बता दिए थे कि रविंद्रनाथ टैगोर ने इन्हें कहा था राष्ट्रपिता, जो गलत था उसके लिए सॉरी। आप राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को कहे थे सुभाष चंद्र बोस ने।
इसका सही आंसर हो जाएगा Subhash Chandra Bose. Very very important class प्रश्न। अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और चैनल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वीडियो से रिलेटेड अपनी कोई भी क्यूरी और अपना राय जरूर दीजिए। Join Telegram for free PDF. अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो आप देखिए, बहुत लोग पूछते हैं कि इस वीडियो की पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें। चैनल के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है या चैनल के अबाउट सेक्शन में भी लिंक पड़ा हुआ है, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए, वहीं पे इस क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न, गांधी जी गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? तो गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? तो वो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे, जो पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को इनके और इरविन के बीच में समझौता हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न, चौरी चौरा नामक स्थान कहाँ पे है? तो बहुत पूछता है कि चौरी चौरा नामक स्थान कहाँ पे है, तो यह गोरखपुर में है। यह कहाँ पड़ता है? तो गोरखपुर, तो उत्तर प्रदेश में। चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल गोरख गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है। गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार रहे थे? तो महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता कितनी बार किए थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, तो वो एक बार। महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता अध्यक्ष एक बार रहे थे। वो कब रहे थे? तो 1924 के बेलगांव अधिवेशन में, जो कानपुर में पड़ता है। तो 1924 के बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने किया था, जो कांग्रेस के एकमात्र अध्यक्ष अध्यक्षता किए थे। नेक्स्ट प्रश्न, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 ईस्वी। सब क्वेश्चन पूछेगा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? तो 1930 ईस्वी में। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 की पराकाष्ठा में गांधी जी ने किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया था? तो वो किए थे लॉर्ड इरविन के साथ। किसके साथ समझौते किए थे? महात्मा गांधी ने किसके साथ समझौता किया था? तो वो किए थे लॉर्ड इरविन के साथ, उसे जिसे लॉर्ड इरविन समझौता के नाम से, गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना गया। देखिए गांधी जी का एक लाइन है, डर शरीर का रोग नहीं, यह आत्मा को मारता है। तो डरना नहीं है, डरिए मत, लड़िए। तो डर शरीर का रोग नहीं बल्कि यह आत्मा को मारता है। नेक्स्ट प्रश्न, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी क्या थे? तो देखिए स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी कांग्रेस के किस क्या थे? तो कांग्रेस कार्य समिति के अध्यक्ष थे? बिल्कुल नहीं। तो वो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी क्या थे? तो महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य नहीं थे। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य नहीं थे। वीडियो जुड़े तो वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक जरूर करिए। नेक्स्ट प्रश्न, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना कहाँ की थी? तो महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना कहाँ की, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना कहाँ की थी? तो जहाज से इंग्लैंड, जहाज से इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका यात्रा कर रहे थे, उसी समय महात्मा गांधी जी ने हिंद स्वराज की रचना किया था। क्वेश्चन पूछता है कि हिंद स्वराज की रचना किसने किया? तो हिंद स्वराज की रचना महात्मा गांधी ने किया। कब किया था? तो जहाज से इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका की यात्रा करते समय किए थे। नेक्स्ट प्रश्न, वीडियो को फास्ट इसलिए करा रहे हैं कि हम सोच रहे हैं वीडियो छोट ज़्यादा बड़ा न हो। Join Telegram for free PDF, PDF पाने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़े। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत पूछता है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 ईस्वी को शुरू हुआ था। हम बार बार इसलिए बता रहे हैं कि आपको यह डेट सभी याद हो जाए। क्वेश्चन अगर पूछेगा, देखिए क्वेश्चन पूछेगा गांधी जी का पहला आंदोलन, तो खेड़ा, गांधी जी का पहला आंदोलन चंपारण आंदोलन। और खेड़ा आंदोलन कब हुआ था? तो खेड़ा आंदोलन 1918 ईस्वी में हुआ था, जिसमें महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का हथियार, भूख हड़ताल को हथियार के रूप में प्रयोग किए थे। क्वेश्चन पूछेगा पहली बार महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल कब किया था? तो 1918 ईस्वी में। असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 ईस्वी, नमक सत्याग्रह आंदोलन 1930 ईस्वी और भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 ईस्वी। इस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो लिन लिथ गो, गो गो भारत छोड़ो लिन लिथ गो। तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री चर्चिल था, विंस्टन चर्चिल। नेक्स्ट प्रश्न, चेक प्लेलिस्ट। अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करें, जिससे आपको पता चल पाए कि हम किस प्रकार के वीडियो अपलोड कर रहे हैं और किस के लिए रिलेटेड है। नेक्स्ट प्रश्न, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो 9 अगस्त 1942 ईस्वी के समय गवर्नर जनरल कौन था? अभी हम आपको बताए थे, ये क्वेश्चन बहुत पूछता है। तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो वो था लिन लिथ गो, लिन लिथ गो। इसका ट्रिक क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका ट्रिक हो जाएगा गो गो लिन लिथ गो, भारत को छोड़ो यानी भारत को छोड़ो यानी गो, भारत को छोड़ो। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो 9 अगस्त 1942 को। उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत को छोड़ो यानी गो, तो गो यानी गो गो लिन लिथ गो, भारत छोड़ो गो गो लिन लिथ गो, इसका ट्रिक हो जाएगा। तो लिन लिथ गो भारत छोड़ो आंदोलन के समय गवर्नर जनरल था। इसी समय भारत छोड़ो आंदोलन के समय ही महात्मा गांधी ने डू या डाई का नारा दिया था, अर्थात करो या मरो। देखिए प्रश्न आ ही गया, करो या मरो, डू या डाई का मंत्र किसने दिया था? तो वो महात्मा गांधी ने दिया था। कब दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय। यह कब हुआ था? तो 9 अगस्त 1942 ईस्वी को भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न, भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा स्थापित साबरमती आश्रम किस नगर के बाहर स्थित है? तो वह कहाँ पे है? तो साबरमती आश्रम अहमदाबाद में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? किसने किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता के प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो वो सुझाव दिए थे महात्मा गांधी जी ने। इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था और इनकी मृत्यु 30 जनवरी 1948 ईस्वी को नाथूराम गोडसे द्वारा गोली मारकर हत्या की गई, जिसे 30 जनवरी को प्रत्येक वर्ष शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। देखिए महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? तो महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 ईस्वी को हुई थी। महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 ईस्वी को नाथूराम गोडसे द्वारा गोली मारकर कर दी गई, जिसे प्रत्येक वर्ष शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न, गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? जब गांधी जी की मृत्यु हो गई तो वो कौन से नायक थे जिन्होंने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? तो वो थे जवाहरलाल नेहरू। महात्मा गांधी जी की मृत्यु पर जवाहरलाल नेहरू ने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया। नेक्स्ट प्रश्न, शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आप वीडियो को फुल टाइम वॉच किए हैं तो आपको पता हो गया होगा, अगर आप वीडियो को जुड़े होंगे देर से तो, कि शहीद दिवस कब मनाते हैं। इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिएगा कि शहीद दिवस कब मनाते हैं। Next page, thanks for watching. Video से जुड़ने के लिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे हमारा कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कमेंट नाउ, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के बारे में कोई भी रिलेटेड कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए कि आपको वीडियो कैसी लगी है। RK ROJGAR STUDY, यह क्लास आप RK ROJGAR STUDY YouTube channel पे देख रहे थे, जो अभी हाल ही में क्रिएट किया गया हमारे यूट्यूब चैनल पे। यूपी पुलिस एवं SSC जीडी सहित अन्य सभी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम को टारगेट करके मैथ, रीजनिंग, हिंदी, जीके, जीएस की एवं हिंदी की ट्रिकी सोल्यूशन के साथ अल्टरनेट डे पे क्लास दी जा रही है। तो आप प्ले लिस्ट जरूर चेक करें, चेक प्ले लिस्ट। आप वीडियो से जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करें, जिससे आपको अंदाज़ा लग पाए, आप जान पाएँ कि हम किस प्रकार के वीडियो में कंटेंट में दम है या नहीं। Join Telegram for free PDF. बहुत लोग पूछते हैं कि सर क्लास की पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़े। किस प्रकार जुड़ सकते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। वीडियो से जुड़ने के लिए धन्यवाद।